नमस्कार, आप देख रहे हैं Akhbar Jagat. कश्मीर को एक मुद्दा बनाकर पूरे विश्व में इस मुद्दे को उठाने पर मिली हार के बाद अब pakistaan के प्रधानमंत्री ने सोमवार को अपने देश को कश्मीर के मुद्दे पर सम्बोधित किया। सही है, अब कोई और देश तो उनकी बात सुन नहीं रहा, तो उन्होंने सोचा कि अपने ही देश को यह बात कह दी जाए। इमरान सम्बोधन में मुख्य रूप से भारत और modi की ही आलोचना करते रहे। उन्होंने कहा कि अब वह कश्मीर के एम्बेसडर बन चुके हैं और पूरे विश्व को parmanu yudh ki dhamki भी दे डाली।
मैं कश्मीर का अब एम्बेसडर बनूंगा। दुनिया में मैं कश्मीर का जो हालात हैं, जो पैगाम है, जो सिचुएशन है, वो मैं दुनिया में लेके जाऊंगा। ये अगर मसला जंग की तरफ चला गया तो याद रखें कि न्यूक्लियर हथियार हैं दोनों मुल्कों के पास, और जो न्यूक्लियर जंग है वो कोई भी नहीं जीतेगा।
अब समझ नहीं आ रहा, एक तरफ तो इमरान कश्मीर रहवासियों की सुरक्षा की बात करते हैं और दूसरी ही तरफ पूरे विश्व में युद्ध की धमकी दे रहे हैं। साफ समझा जा सकता है कि सिर्फ कश्मीर ही नहीं बल्कि पूरे संपूर्ण विश्व के लोगों की सुरक्षा के लिए कौन सी सरकार सोच रही है। इमरान का dharm ke naam par bhed bhao अब एकदम साफ दिखाई देने लगा है। एक समय था जब कश्मीर में मुसलमानों के साथ-साथ kashmiri pandit भी निवास करते थे, लेकिन वहां से उन लोगों को इज्जत लूट कर और hinsa का सहारा लेकर भगा दिया गया। इमरान को कभी यह बात याद नहीं आती, या यूं कहे कि यही तो इमरान चाहते हैं। अभी भी hindustan में हिंदू और मुस्लिम साथ मिलकर रह रहे हैं और कश्मीर में भी रह रहे मुसलमानों को पूरी तरह से सुरक्षा और अन्य सहूलियत दी जा रही है, लेकिन imrn khan को यह बात रास नहीं आ रही। संबोधन में imrn khan ने अपने आप को कश्मीर का एम्बेसडर बना दिया और बतौर एम्बेसडर भारत की सरकार को एक खतरनाक सोच वाली सरकार बताया। अब खतरनाक सोच किसकी हुई? वो सरकार जो भारत से कश्मीरियों के मिलने से बेहद दुखी है, या वो सरकार जो धर्म जात को छोड़कर संपूर्ण देश में ekta बनाना चाह रही है? समझ नहीं आ रहा कि यह भारत का आंतरिक मामला है, वह कश्मीर को विशेष राज्य माने या ऐसा कोई दर्जा न देते हुए सामान्य रूप से पूरे देश की तरह ही कश्मीर को रेगुलेट करे। कोई भी निर्णय हो, आखिर pakistaan को इससे क्या लेना देना है। रिपोर्ट Akhbar Jagat.